बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
फ्रेंड्स नमस्कार, मैं हूं आपका फ्रेंड कमल नंदलाल और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं astro tak की खास प्रस्तुति कमल नंदलाल की भविष्यवाणी आपका राशिफल। इस राशिफल में बात करेंगे मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल की, साथ ही साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार कुछ सरल उपाय, राशि अनुसार ही आपका शुभ अंक और शुभ रंग भी पंचांग बताएंगे और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे एक ऐसा विशेष उपाय जो आपके जीवन की किसी खास समस्या को चुटके में दूर कर देगा। तो चलिए राशिफल की शुरुआत करते हैं पंचांग के साथ में। तो दिन है शुक्रवार का, तारीख है 8 जुलाई 2022, आषाढ़ शुक्ल नवमी पर चंद्रमा तुला राशि और चित्रा नक्षत्र में रहेंगे। दिन का शुभ अंक रहेगा तीन, शुभ रंग रहेगा पीला, शुभ दिशा रहेगी ईशान। राहु काल रहेगा सुबह दस बयालीस से लेकर बारह छब्बीस तक। रवि योग रहेगा दोपहर बारह चौदह से लेकर के अगले दिन सुबह साढ़े पाँच बजे तक। दिन का सबसे शुभ मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा दोपहर को साढ़े बारह बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक का। और विशेष क्या है, आषाढ़ नवरात्र की नवमी है और उस दिन सिद्धिदात्री देवी का पूजन किया जाएगा और हमारा जो विशेष उपाय है वो भी माता सिद्धिदात्री से ही जुड़ा हुआ है। बताएंगे आपको कैसे सुख सुविधा में वृद्धि होगी, उसके लिए राशिफल आपको आखिर तक देखना पड़ेगा। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं राशिफल की। राशि नंबर एक मेष यानी एरीज के साथ में कारोबारी सफलता मिलेगी, खेल क्षेत्र से जुड़े लोग सफल रहेंगे, यात्रा में लाभ के योग हैं, खास काम में लाभ होगा, घरेलू काम में भागदौड़ रहेगी। उपाय ये करें कि सिक्के पर चंदन लगाकर तिजोरी में रखें। शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। दूसरी राशि वृष यानी कि टॉरस की बात करेंगे। भाषा पर संयम रखें, बनते हुए काम बिगड़ने के योग हैं, दफ्तर में कामकाज का बोझ बढ़ेगा, दैनिक खर्च काबू में रखें, उधार की लेन देन से बचें। उपाय ये करें कि गुलाबी स्केच पेन का उपयोग करें। शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। तीसरी राशि मिथुन यानी जेमिनी की बात करेंगे। किसी परि परिजन के विवाह की चिंता रहेगी, आर्थिक स्थिति सुधरेगी, धन निवेश से लाभ होगा, संतान से शुभ समाचार मिलेगा, छात्र सफल रहेंगे। उपाय ये करें कि दूध मलाई का सेवन करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला। चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की बात करेंगे। कारोबारी विस्तार की योजना बनाएंगे, बेकार चिंता ना करें, दफ्तर में विरोधियों से सतर्क रहें, आर्थिक क्षेत्र जो है वो ठीक रहेगा, रिश्तों में गलतफहमी से बचें। उपाय ये करें कि पूजा घर में गुलाब के फूल चढ़ाएं। शुभ अंक पाँच रहेगा, शुभ रंग रहेगा हरा। पांचवी राशि सिंह यानी कि लियो की बात करेंगे। व्यवहार में सहकर्मी खुश रहेंगे, व्यवहार से करियर में तरक्की के योग हैं, अचानक खर्चों में वृद्धि होगी, सामाजिक समारोह में भाग लेंगे, सेहत पर ध्यान दें। उपाय ये करें कि जेब में गुलाब का फूल रखें। शुभ अंक चार रहेगा, शुभ रंग रहेगा नीला। छठी राशि कन्या यानी कि वर्गों की बात करेंगे। आर्थिक स्थिति सुधरेगी, कार्यक्षेत्र में ठोस निर्णय लेंगे, आत्मबल में कमी रहेगी, मन में असमंजस की स्थिति रहेगी, अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी। उपाय ये करें कि किचन में शुद्ध घी का दीपक करें। शुभ अंक आठ रहेगा, शुभ रंग रहेगा काला।
सातवीं राशि तुल, तुला यानी कि लिब्रा की बात करेंगे। नए काम में रुचि लेंगे, पारिवारिक विवाद जो हैं वो हल होंगे, ज़रूरी काम को पूरा करेंगे, छात्र पहले से अधिक मेहनत करेंगे, कार्यक्षेत्र में तरक्की मिलेगी। उपाय ये करेंगे थोड़ा सा गुलाल जो है वो जल प्रवाह करें, शुभ अंक नौ रहेगा, शुभ रंग रहेगा नारंगी। आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की बात करेंगे, कार्यक्षमता में वृद्धि होगी, दफ्तर में कड़ी मेहनत करेंगे, जीवन साथी का सहयोग मिलेगा, कारोबार में सफलता मिलेगी, प्रॉपर्टी में निवेश करेंगे। उपाय ये करें कि घर की दक्षिण पूर्व दिशा में झाड़ू लगाएं, शुभ अंक तीन रहेगा, शुभ रंग रहेगा पीला। नवी राशि धनु यानी कि सेजिटेरियस की बात करेंगे, नए स्रोतों से धन लाभ होगा, कामकाज में जल्दबाजी से बचें, गाड़ी खरीदने के योग हैं, मित्रों के साथ में पार्टी करेंगे, खास लोगों से संपर्क से लाभ होगा। उपाय ये करें कि किसी कन्या को गुलाबी कपड़ा दान करें, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। दसवीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉन की बात करेंगे, खान पान पर ध्यान दें, करियर को लेकर सलाह लेंगे, पिछले कामों में लाभ होगा, लोग काम की तारीफ करेंगे, पारिवारिक तालमेल बना रहेगा। उपाय ये करें कि धार्मिक चित्र पर कमल गट्टे चढ़ाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। ग्यारहवीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की बात करेंगे, जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना लें, आय के स्रोत बढ़ेंगे, पुराने निवेश से लाभ होगा, संतान की उन्नति से खुश होंगे, दाम्पत्य में तालमेल बढ़ेगा। उपाय ये करें कि बेडरूम में फिनाइल का पोछा लगाएं, शुभ अंक दो रहेगा, शुभ रंग रहेगा सफेद। बारहवीं राशि मीन यानी पाइसिस की बात करेंगे, दफ्तर में काम का बोझ बढ़ेगा, करियर में तरक्की के योग हैं, अधिकारी वर्ग को सफलता मिलेगी, व्यापार में लाभ मिलेगा, निजी यात्रा के योग हैं। उपाय ये करें कि इच्छा अनुसार दूध दलिया खाएं, शुभ अंक छह रहेगा, शुभ रंग रहेगा गुलाबी। तो दोस्तों अब समय है आज के विशेष उपाय का, वो विशेष उपाय जो सुख सुविधाओं में वृद्धि देगा। देखिए विशेष दिन है और आषाढ़ नवरात्रि की नवमी है, सिद्धिदात्री का पूजन है। ऐसे में माता सिद्धिदात्री की पूजा करें और सिद्धिदात्री की कपूर चंदन जलाकर आरती उतारें। उस पूरे प्रयोग में एक विशेष मंत्र का जाप करें, ओम सिद्धिदायिनी देव्यै नमः। आश्वस्त करता हूं आपको सुख सुविधाओं में निश्चित वृद्धि होगी। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, कल आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक इजाज़त दीजिए। नमस्कार, नमः शिवाय।